Hi this is Ram Pravesh और आज मैं आपको एक बहुत अच्छा आइडिया बताने वाला हूँ जिससे आपको आने वाले टाइम पे you know all the long drives में बहुत ही हेल्प मिलने वाली। So please come. So guys आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। इस तरह के काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के अलर्ट आपको आते रहेंगे। Okay so coming back to the topic, मैं ये बोल रहा था कि जब भी आप long drive पे जाते हैं you know तो कई बार आपको लर्निंग uh, मिलती है कई चीज़ों से। ओके तो इसके लिए कहीं ना कहीं आपका प्री प्लानिंग या कहीं ना कहीं ऐसे मिस्टेक्स हो जाते हैं जिसको आपने कंसिडर नहीं किया होगा बिफोर जर्नी। तो क्या क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको ध्यान में रख के आप अपने long drive का जो एक्सपीरियंस है उसको और बेटर बना सकते हैं। ओके तो आइए आज मैं आपको 10 ऐसे पॉइंट बताता हूँ जो जो आपको ज़रूर से कंसीडर करनी चाहिए किसी भी long drive पे जाने से पहले। अभी आप देख सकते हैं मैं XUV700 एक सेवन डीजल ऑटोमेटिक है, तो इसमें आपने काफ़ी सारे you know videos देखे होंगे, बैटरी के इश्यूज हैं, डेफिनेटली हैं, बट ये ये भी एक लर्निंग है, ये भी आपको कंसिडर करने चाहिए। सबसे पहले ये है कि आपको कहीं पे भी जा रहे हैं, सपोज आप 2000 किलोमीटर की लॉन्ग जर्नी कर रहे हैं, तो उसमें आपको you know stay points check करने बहुत ज़रूरी है कि कहाँ कहाँ पे हम स्टे करेंगे, कहाँ तक का हम टारगेट रखेंगे। ओवर ड्राइविंग भी ठीक नहीं है, ऐसा नहीं एक ही दिन में खींचना है, हज़ार किलोमीटर पहुँच जाना है, ऐसा नहीं। एक जो नॉर्मल होता है डे डे का ड्राइविंग करेंगे, डे का ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो you know late night तक का कर सकते हैं, बारह बजे तक का कर सकते हैं, लेकिन अर्ली मॉर्निंग का ड्राइव कभी मत करिए। ये तो प्रिकॉशंस हो गए। इसके पहले आपको ड्राइविंग प्लान करना बहुत ज़रूरी है। तो ड्राइविंग प्लानिंग में मैं देखता हूँ कि मोस्टली पीपल ड्राइविंग प्लान नहीं करते हैं, बस निकल पड़ते हैं कि जाना है तो जाना है टाइम। ये गलत है। आप घर से ही प्लान करिए कि हाँ हमको यहाँ से निकलना है, हमको अगला कानपुर में रुकना है, हमको अप, अपना मान लिया मध्य प्रदेश में रुकना है, छत्तीसगढ़ में रुकना है, कहाँ कहाँ पे रुकना है, सारे स्टॉप पॉइंट्स आप चेक कर लीजिए और उस हिसाब से आप फाइनलाइज माइंड मेकअप कर लीजिए कि यहाँ तक मुझे जाना है, 600 किलोमीटर है, 700 किलोमीटर तक मैं एक दिन में ड्राइव करूँगा, उससे आगे नहीं करूँगा। ओके तो ड्राइविंग प्लानिंग बहुत ही ज़रूरी है। ओके और ड्राइविंग प्लानिंग में कई बार ऐसा हो जाता है कि you never know, आप जिस रास्ते में जा रहे हैं और होटल आपने बुक कर रखा है जो कि 800 किलोमीटर आपके प्लानिंग के हिसाब से था, you never know कि रास्ते में क्या है। रास्ते में अगर ये रास्ता ख़राब है, कोई ट्रैफिक जाम है या कुछ वैसा गड़बड़ सड़बड़ हो गया तो उसमें क्या घूम करके दूसरे रूट से जाना पड़ेगा, तो क्या पता वो होटल आपको रास्ते में आएगा भी नहीं। ओके तो इसलिए होटल पहले से प्लान करके जाना मुझे नहीं लगता है कि प्रैक्टिकल है। जाने के बाद you know एक दो घंटे पहले जब आप पहुँचने वाले रहते हैं तब आप प्लान कर सकते हैं कि हमें इस होटल में रुकना है, क्या क्या रेट है, प्राइसेस है, जो पार्किंग फैसिलिटी क्या है, सिटी के अंदर है, सिटी के बाहर है, सेफ्टी कैसा है, ये सारे पॉइंट्स पे आप कंसिडर कर सकते हैं। ओके, प्लानिंग के बाद आता है आपका ड्राइविंग प्लेजर। तो ड्राइविंग प्लेजर में you know आप जो जो बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक स्टेप्स है, जैसे आपका एक अच्छा सॉन्ग का कलेक्शन होना चाहिए, ऑफलाइन कलेक्शन होना चाहिए। आप ज़रूरी नहीं है नेटवर्क डिपेंडेंट हमेशा रहें कि नेटवर्क चलेंगे, अलेक्सा को बोलेंगे गाना बजाएगा। अलग अगर अगर अलेक्सा नहीं रहा तो क्या करेंगे, तो भी तो आपका माइंड अपसेट नहीं होना चाहिए। माइंड का ड्राइविंग से बहुत ही क्लोज रिलेशन होता है, तो कभी भी आप इस तरह के चीज़ें माइंड में ना रखें जिससे कि you know इससे आपका मूड ख़राब हो, और मूड ख़राब होगा तो आपका ड्राइविंग एटिकेट्स बदलेगा, आपका जो केयरफुलनेस है गाड़ी का वो डिस्टर्ब होगा और कहीं ना कहीं आपको भी नुकसान करेगा और सामने वाले को भी नुकसान कर सकता है। राइट, इससे जुड़े एक और इम्पोर्टेंट मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप ने, नेटवर्क डिपेंडेंट की बात करें तो आप कहीं पे भी जाते हैं, कई बार you know मैं मैं भी यही फॉलो करता हूँ एक्चुअली कि मैं जैसे एयरटेल का मोबाइल यूज़ करता था तो जितने भी थे सारे एयरटेल के घर के नंबर, ओके, अगर मैं जियो में गया तो सारे जियो के। तो ऐसा ना करें। आइडियली मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, कोई कोई ऐसा लोकेशन होता है जहाँ पे कोई नेटवर्क काम करता है, कोई दूसरे लोकेशन पे कोई नेटवर्क काम करता है, तो एटलीस्ट अल्टरनेट दो सर्विस प्रोवाइडर आप ज़रूर लेकर के चले। जैसे अलेक्सा इसके अंदर वोडाफोन से लिंक्ड है, वो किसी काम का है नहीं, कई जगह पे आप रिमोट एरिया पे जाएंगे वो चलेगा नहीं। ओके, बाद में जैसे ही इसका ये आता है ऑप्शन हमें चेंज करने का, तो मैं ऑपरेटर चेंज कर लूँगा, जो भी बेटर रहेगा हाईवेज पे उसको मैं ले लूँगा। ओके, इसके अलावा बेसिक चीज़ें जो है जब आप ड्राइव करते हैं तो इसमें आपको you know आपको भी पता है कि एडवांस में थोड़ा सा पानी वानी लेकर के चलना चाहिए। ये टायर का जो हवा का प्रेशर है वो हमेशा आपको मेजर करके देख करके चलना चाहिए। ओवर इन्फ्लेशन भी ठीक नहीं है। सपोज आपने पैंतीस हवा भर दिया, दो ही लोग बैठने वाले हैं, तो ऐसा ना करें। जो रिकमेंडेशन रहता है उससे क्या होगा, लोग को ऐसा लगता है कि ज़्यादा हवा भर देंगे तो माइलेज ज़्यादा मिलेगा, ऐसा नहीं है। तो बेसिकली हवा का जो बार जो होता है, पी एस I pressure होता है, वो बेसिकली फ्रिक्शन से रिलेटेड है। तो उत-, जितना फ्रिक्शन चाहिए उतना ही, अगर कम लोड है और आपने ज़्यादा प्रेशर डाल दिया है तो होगा क्या कि आपका फ्रिक्शन कम हो जाए और गाड़ी उछलेगी, बम्प करेगी। तो इसलिए जितना रिकमेंडेड प्रेशर है उतना ही यूज करना चाहिए। और इसके साथ साथ आपका जो फ्यूल हो गया, आपके जितने भी इंजन के you know consumables हो गए, उन सारे चीज़ों को आपको एडवांस में चेक करके रखना बहुत ज़रूरी है। सपोज आप एक हाईवे long drive पे जा रहे हैं जहाँ पे आपको कंटिन्यूअसली 400 किलोमीटर का without any petrol pump, without any centre continue चलना है, तो वैसे में क्या करेंगे। तो इस इन सारे मेजर्स को अपने माइंड में ज़रूर रखें कि आप एडवांस में चलें, हाँ भाई हमारी गाड़ी में टंकी फुल है, हम अच्छा तेल है कि नहीं, क्योंकि अगर आपका मान लिया वाटर पार्टिकल है तो भी बीच में ब्रेकडाउन हो सकता है। तो इसलिए एक ट्रस्टेड जो पेट्रोल पंप है उसी के ऊपर पेट्रोल भरवा के वो आप ले सकते हैं। एयर प्रेशर को आप एडवांस में चेक करवा लीजिए, इंजन ऑयल चेक करवा लीजिए, इसके अंदर जो कूलेंट लेवल है वो चेक करवा लीजिए, जो ब्रेक ऑयल है वो चेक करवा लीजिए। उसके अलावा अगर आपके गाड़ी में पावर स्टीयरिंग ऑयल है तो ये सारे चेक करना ज़रूरी है। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो आपके गाड़ी में स्टेपनी वगैरह है कि नहीं, स्टेपनी के बाद में आपको बेसिक रिपेयर स्किल्स आना बहुत ज़रूरी है कि मान लिया टायर पंचर हो गया तो कैसे उसको खोलेंगे, कैसे उसको लगाएंगे, कहाँ पे स्टेपनी टायर होता है, ये सारी चीज़। इसके इसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट चीज़ होता है कि मैं जो रिकमेंड करता हूँ कि एक टायर इन्फ्लेटर आपको साथ में ज़रूर रखना चाहिए। आजकल क्या होता है कि आज सारे गाड़ियों में ट्यूबलेस टायर्स आते हैं, तो ट्यूबलेस टायर्स में ये अच्छी चीज़ है कि हवा निकल जाने के बाद, you know puncture हो जाने के बाद भी थोड़े टाइम चलती है। बट what if अगर उस उसको हवा फिर से दोबारा फील कर लिया जाए, अगर हवा उसमें फील कर लेंगे उसका जो थोड़ा सा रेंज है वो ऑटोमेटिकली आगे बढ़ जाएगा, राइट। दूसरी चीज़ एक और इससे रिलेटेड है, अभी जो जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं उसके हिसाब से आपको ये भी पता होना चाहिए कि बैटरी कहाँ से टर्मिनल खुलेगा, कहाँ से टाइट करना है। मान लिया किसी जगह पे ब्रेकडाउन हो गई, रिंच लगते हैं वो आपकी गाड़ी में है कि नहीं, स्क्रू ड्राइवर है कि नहीं, ये सारी चीज़ें। एक छोटा सा वायर भी रखना चाहिए कि मान लिया कोई फ्यूज उड़ गया तो उस इमरजेंसी सिचुएशन में आप क्या करेंगे कि उस वायर का एक रेसेस निकालेंगे और उसको फ्यूज़ के अंदर लपेट देंगे, लपेट करके आगे चलाएंगे। तो ये सारे डी I Y steps हैं जो कि आपको रखने चाहिए। और इसके साथ साथ आपने देखा होगा कि ड्राइवर को हमेशा रिकमेंड किया जाता है कि आप you know आप बिल्कुल एक्टिव रहें, ऐसा नहीं कि आपको झपकी। वैसे तो इसके अंदर सिस्टम है ड्राइवर ड्राइजनेस कंट्रोल का, तो वो डेफिनेटली आपको अलर्ट देगा, नोटिफिकेशन देगा, बट उससे उसको आप साइड रखते हैं, बाई चांस वो अगर काम नहीं किया तो आप अपने ऊपर कंट्रोल रखने का you know उसके लिए क्या है, चॉकलेट्स वगैरह है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, जो आपके च्यूइंग गम्स है, इसको आप रख सकते हैं। तो ये सारे एक चीज़ है। उसके बाद क्लीनिंग मटेरियल जो गाड़ी का है, मान लिया अगर ड्राइविंग पर्सन का माइंड अपसेट हो जाता है ये सोच के कि अरे यार हमारी गाड़ी गंदी हो गई, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए आप you know ब्रशेस वगैरह ले सकते हैं जो मैं यूज़ करता हूँ, और हमारे चैनल पे उसके काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं वो भी आप देख सकते हैं। और इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो छूट गया था, वो ये है कि आप अपने गाड़ी का जो एरोमा है, गाड़ी का जो इन्वायरमेंट है, उसको अच्छा कैसे मेंटेन रखें ताकि आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। तो पहली चीज़ एसी के साथ चलें, एसी में आप रिसर्कुलेशन में चलें, आपको बाहर का जो पॉल्यूटेंट्स होता है ना, बाहर का जो पॉल्यूशन है वो नहीं आएगा, आपका जो एनर्जी लेवल है, आपका जो प्रोडक्टिव लेवल है वो मेंटेन रहेगा। उसके साथ साथ एरोमा कैसे बनाएं, उसके लिए क्या परफ्यूम, तो परफ्यूम एक अच्छा सा परफ्यूम ले लें और परफ्यूम गाड़ी में ज़रूर लगाएं long drive पे। उससे क्या होगा कि आपके third senses you know activate होते हैं और आपका माइंड रिलैक्स होता है उससे। ओके, तो ये सब चीज़ें करना ज़रूरी है। इसके अलावा जब भी आप long drive कर रहे हैं तो एटलीस्ट ऐसा नहीं कंटिन्यू कि छः छः घंटे का ड्राइव कर रहे हैं और रुकेंगे सीधा यहाँ स्टार्ट किया और अगले होटल पे रुकेंगे जो कि 600 किलोमीटर आगे, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको हमेशा 2-3 घंटे पे कम से कम 10 मिनट का you know झपकी टाइप का लेना चाहिए रुक करके। अभी तो आजकल की गाड़ियाँ ऐसी है, इतने फोल्ड होती है कि आप गाड़ी के अंदर भी एसी चालू करके, इंजन चालू करके और झपकी ले सकते हैं दस मिनट, उसमें कोई बुराई नहीं है। ओके, बट वो जब आप ये फ्रेश होकर के निकलेंगे, उसके बाद रिफ्रेश होकर के निकलेंगे तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि हाँ now I have more energy, और आपको ऐसा लगेगा कि लास्ट मोमेंट में जब आप होटल पहुंचने वाले होते हैं, मोस्टली आपका इवनिंग हो जाएगा, लेट हो, हो जाएगा, तो उस टाइप पे आपका इरिटेशन कम होगा। ओके, तो ये एक तरीके है। और इससे जुड़ी एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप होटल पे जाएं या तो घर से निकल रहे हैं, अभी आप जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप प्लानिंग के चक्कर में ऐसा नहीं करें कि लेट नाइट जगे रह गए और सुबह में हमें चार बजे निकलना है। ओके, अगर बाई चांस प्लानिंग में आपके लेट हो जाती है, जो कि सामान एडजस्ट करना है, आपको थोड़े स्नैक्स वगैरह लेकर के चलने हैं तो स्नैक्स बनाने हैं, पानी का बोतल ये फ्रिज होना चाहिए, ठंडा पानी होना चाहिए, कोल्ड ड्रिंक ठंडा होना चाहिए, तो ये सब करते करते अगर आपको लेट नाइट हो गया तो आप बिल्कुल ही जर्नी को थोड़ा आगे मूव कर दीजिए। ऐसा नहीं कि जर्नी का जो टाइम आपने डिसाइड किया था कि चार बजे ही निकलेंगे और तीन बजे तक आप जगे हैं, तो फिर वो बहुत ही रिस्की मूव होता है। ओके, तो कहने का मतलब आप कभी भी रेस्ट को फर्स्ट प्रायोरिटी दीजिए, खास करके जो ड्राइविंग पर्सन है और को ड्राइविंग पर्सन दोनों। तो रेस्टिंग सबसे पहला प्रायोरिटी होता है। जब भी आप नींद लें, छः घंटे आठ घंटे घंटे की पूरी नींद लें, बिल्कुल पीस ऑफ माइंड से नींद लें। जब आपको लगा कि हाँ नींद पूरा हो गया है, इनकम्प्लीटनेस नहीं है, तब आप गाड़ी स्टार्ट करिए। और इसके साथ साथ एक प्रिकॉशन हमें ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए कि अर्ली मॉर्निंग का जो फेज़ होता है, अर्ली मॉर्निंग में हमें ड्राइविंग अवॉइड करनी चाहिए। अब अर्ली मॉर्निंग का फेज़ क्या होता है, जैसे अगर आईएसटी की बात करें, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम की बात करें, तो आप दो बजे से लेकर के सुबह में पाँच बजे तक, ऐसा बोला जाता है कि लोग you know निकलते हैं चार बजे निकलेंगे, तो चार बजे निकलेंगे वो ठीक है, बिल्कुल सही है, लेकिन चार बजे निकलने के पहले आपने आठ घंटे की नींद ली है क्या? अगर नहीं ली है तो चार बजे मत निकलिए। ओके, मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है कि हमें ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। और कंटिन्यूअस ऐसा भी नहीं है कि अरे अब तो 400 किलोमीटर बचे ही हैं, अब थोड़ा सा खींच देंगे, ऐसा भी ड्राइविंग एटिकेट नहीं रखना चाहिए। मेरी भी यही आदत थी कि कंटिन्यू ड्राइव करूँ, तो मेरा 10-15 साल से ड्राइविंग कर रहा हूँ, काफ़ी एक्सपेरिमेंटिंग नेचर है मेरा, एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ। तो उस हिसाब से मैंने देखा कि दो बजे रात से सुबह के पाँच बजे का जो फेज़ होता है वो एक human biology you know human nature के हिसाब से एक बायोलॉजिकल क्लॉक बोलते हैं उसको, उस हिसाब से आपका बॉडी का जो है लेवल, प्रोडक्टिविटी लेवल डाउन हो जाता है, थोड़ा सा you know rest चाहिए होता है, तो उस टाइम में अवॉइड करें ड्राइविंग करने के लिए। ओके, इसके साथ साथ एक लंबर सपोर्ट का भी, ऑल्दो इस गाड़ी में लंबर सपोर्ट है तो आप बोलेंगे लंबर सपोर्ट किस काम का है, बट लंबर सपोर्ट का मैं एक बैक सीट यूज़ करता हूँ, बट उसको एज ए लंबर सपोर्ट नहीं यूज़ करता हूँ। उसमें होता क्या है कि जब गाड़ी आप चलाते हैं तो आपका जो स्ट्रेस है, जॉइंट्स पेन होता है, आपका यहाँ पे पेन होता है, मोस्टली यहाँ पे पेन होता है, राइट। तो इसके ऊपर मैं कुछ नहीं करता हूँ, उसके लिए कहीं पे भी कोई भी चेयर ले लेता हूँ, चेयर के ऊपर मैं लंबर सपोर्ट को रख देता हूँ और उसके ऊपर इस तरह से लोड दे करके इसके ऊपर, और थोड़ी देर पाँच मिनट तक आप दोनों को अल्टरनेट लोड देंगे। उसके बाद आप देखिए आपको कितना फ्रेशनेस महसूस होगा। मैं हालांकि आने वाले वीडियो में मैं आपको ये करके दिखाऊंगा और अगर डेफिनेटली आपको अच्छा लगा तो वो प्रोडक्ट भी आप देख सकते हैं। जो चीज़ें मैं रिकमेंड करता हूँ ये सारे स्पॉन्सर्ड नहीं हैं, ये सारे आ, हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है, लाइफ टाइम का एक्सपेरिमेंटेड रिजल्ट्स हैं जो मैं आपको एज ए फ्रेंड आपको सजेस्ट करता हूं। तो गाइज़ ये कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो मेरी लर्निंग थी अभी तक का कि long drive में ये सारी चीज़ों का ध्यान बहुत ज़रूर रखना चाहिए। मुझे आशा है आज का ये वीडियो आपके लिए कुछ न कुछ इन्फॉर्मेटिव यूजफुल लगा होगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then see you, take care, bye bye.